हेलो बच्चों नमस्कार, मैं Mannu Rathee, आप देख रहे हैं Mannu Rathee यूट्यूब चैनल। झारखंड में शिक्षक भर्ती पद छब्बीस हज़ार एक, सीटेट को लेकर एक बड़ा फैसला, ठीक है, आ, कोर्ट के द्वारा दिया गया है। उस फैसले को जानेंगे, अन्य राज्य को लेकर क्या बात है और क्या FORM निकलेंगे दोबारा, तो सारी बातों पे लाइट डालते हैं, प्रकाश डालते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो भाई सबसे पहले ये देखिए कि झारखंड शिक्षक भर्ती जो ये पद हैं इसको लेकर एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, जो Mannu Rathee यूट्यूब चैनल पे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। लगभग पाँच महीने पहले ये भर्ती आई थी, तो सारी जानकारी उसमें मैंने आपको बता रखी है। अब मैं क्या बताने आई हूँ बेटा, अब मैं ये बताने आई हूँ कि सहायक आचार्य परीक्षाओं में सीटेट पास को भी मौका दे दिया गया है। बात यह है कि झारखंड में आपकी छब्बीस हज़ार एक पद पे होने वाली थी नियुक्ति परीक्षा, ठीक है। अब उस नियुक्ति परीक्षा को देकर आप देख सकते हैं कि ऑर्डर भी आपका झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य परीक्षा 2023 20 बारह 2023 को देखिए आपका ऑर्डर भी आया कि भाई हम जो है परीक्षा को 12 एक 2024 यानी 12 जनवरी 2024 से 31 एक 2024 तक राज्य अंतर्गत बोकारो, देवघर, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसवां एवं रांची जिले में, ठीक है, हम परीक्षा केंद्रों पर इसको आयोजित करा लेंगे। तो सरकार तो बहुत तेज़ी में है, 20 दिसंबर को और मतलब ये निकाल भी दिया नोटिफिकेशन कि भाई हम पेपर ले लेंगे जी आपका 12 एक 2024 से 31 एक 2024 तक। मगर कोर्ट भी कहाँ शांत है, ठीक है। आपका कोर्ट की तरफ से आ गया एक, झारखंड हाई कोर्ट ने एक अनुमति दे दी। क्या अनुमति दे दी कि सीटेट व पड़ोसी राज्यों में टेट पास करने वाले भी शामिल होंगे। अब ये अगर शामिल होंगे, ठीक, और अगर हम बात करें आपकी यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की, ठीक है, यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपका देखिए यहाँ क्या मांग रखा था कि आपका झारखंड सरकार द्वारा कक्षा छठी से आठवीं तक के लिए आयोजित किए जाने वाला जेटेट की परीक्षा में उत्तीर्ण हो टीजीटी के लिए, ठीक। और हमारा यही बात इन्होंने पीआरटी के लिए कह रखा था कि भाई जेटेट जो है पहली से पांचवी वाला उत्तीर्ण हो, साथ में मांगा था, सीटेट का यहाँ जिक्र ही नहीं था। अब देखिए यहाँ पर अगर आपकी झारखंड हाई कोर्ट सीटेट और अन्य राज्यों में जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सीटेट पास कर रखा है वो भी झारखंड में आके नौकरी करे, तो उनको अगर एलिजिबल बनाती है तो ऑब्वियसली आपके FORM भरने की तिथि फिर से रिवाइज होगी और इन सबको जो है FORM भरने दिया जाएगा। क्योंकि देखिए जब वो, जब ये FORM निकले, ठीक, अगर अगर हम FORM की ही बात मैं आपको करके बताऊं कि देखिए ये आपकी एडवर्टाइजमेंट नंबर तेरह बटा दो हज़ार तेईस है, ठीक है, जिसमें आपकी पीआरटी की रिक्तियां निकली ग्यारह हज़ार, जिसमें पैरा टीचर जो ऑलरेडी लगे हुए हैं झारखंड सरकार में गेस्ट टीचर के तौर पर, वो पाँच हज़ार फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन उनके लिए थे। गैर पैरा जो फ्रेशर्स हैं, ठीक है, उनके लिए आपके पाँच हज़ार पाँच सौ इकतीस इनके लिए आवेदन करेगा कोई झारखंड राज्य का फ्रेशर या अन्य राज्य वाला, ठीक है। और अन्य राज्य वाला जनरल में जो है वो आ, माना जाएगा, तो उसके सीटेट में नब्बे मार्क्स होने चाहिए, तभी वो यहाँ पे आवेदन कर पाएगा। अगर हम बात करें स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य यानी टीजीटी के पद यहाँ पर आए थे पंद्रह हज़ार एक, जिसमें टीजीटी लैंग्वेज के पैरा टीचर्स वालों के two thousand four hundred sixty two, गैर पैरा फ्रेशर्स के थे आपके दो हज़ार पाँच सौ उनतीस, तो टोटल हो गए चार हज़ार नाइन नाइन्टी वन, ठीक। टीजीटी सोशल साइंस के थे आपके पैरा टीचर्स के two thousand four hundred sixty seven, गैर पैरा फ्रेशर जो टीजीटी एसएसटी भर सकता है दो हज़ार पाँच सौ पैंतीस, टोटल हो गए पाँच हज़ार दो। टीजीटी साइंस और मैथ्स जो आपके para teachers already guest teacher लगे हुए हैं वो यहाँ पे भरेंगे दो हज़ार चार सौ सत्तर, जो गैर पैरा फ्रेशर्स हैं अन्य राज्यों के हैं वो दो हज़ार पाँच सौ अड़तीस, टोटल हो गए पाँच हज़ार आठ। तो टीजीटी के पद थे पंद्रह हज़ार एक, ठीक है, पीआरटी के पद थे ग्यारह हज़ार, दोनों मिलकर हो गए भाई आपके छब्बीस हज़ार एक। ये तो पदों का हो गया ब्यौरा। अब जैसा मैंने आपको दिखाया कि जब ये आपका एडवर्टाइजमेंट निकला, ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर तेरह बटा दो हज़ार तेईस, उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में तो भाई जे टेट मांग रखा है, और जे टेट जो है वो सरकार ने दो हज़ार सोलह के बाद लिया नहीं है। तो भाई यहाँ पे झारखंड न्यायालय ने एक बड़ा इम्पोर्टेंट फैसला सुनाया कि भाई जे टेट का आयोजन नहीं करते हैं अगर तीन साल में, तो अभ्यर्थी पर यह शर्त लागू नहीं होगी। एक शर्त रख दी गई। शर्त क्या थी कि यदि सीटेट पास कैंडिडेट्स की नियुक्ति हो जाती है तो उन्हें तीन साल के प्र, में प्रथम प्रयास में ही जेटेट पास करना होगा। अब उन्होंने एक और ये बात कह दी कि अगर झारखंड सरकार तीन साल में जेटेट आयोजन नहीं करती है तो ये जो कैंडिडेट्स हैं जो सीटेट पास करके पेपर पास करके लग गए हैं तो भाई उन पर यह शर्त लागू नहीं होगी। एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर कही कि परीक्षा की तैयारी के लिए तीन माह का समय देने का निर्देश। अब देखिए जब न्यायालय की तरफ से ये आया है कि सीटेट एलिजिबल होगा तो ऑब्वियसली FORM फिर से रीओपन होंगे। FORM रीओपन होंगे तो इसका मतलब ये है कि जनवरी में तो ये जो इन्होंने डाल दिया है कि हम परीक्षा ले लेंगे तो वो तो जनवरी में होने से रही।
ठीक है, जितना ये सारे सिलसिलेवार तरीके से चीज़ें दिख रही हैं। तो कोई अन्य राज्य का स्टूडेंट है या आपका झारखंड का ही स्टूडेंट है, 2016 से देखिए 23 हो गया, इतने टाइम तक अगर जेटेट ही नहीं हुआ तो बेचारे कैंडिडेट का क्या दोष था। जब मैंने वीडियो बनाई तब भी ये बात बोली थी। तो बहुत अच्छी पहल है न्यायालय द्वारा कि इन सभी स्टूडेंट्स को एक मौका तो मिला नौकरी लगने का। तो ऑब्वियसली form री-, रीओपन होंगे तो आप सभी आवेदन कीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको एक और बात बता देती हूँ कि ठीक है, क्या बात है, बात यह है कि मैं आपको एक बार इसका सिलेबस बता देती हूँ, ध्यान से देखिएगा, यूपीएससी से कम सिलेबस नहीं है। form इन्होंने 8/8/2023 से 7 सितंबर तक भरवाए थे। एग्जाम डेट इन्होंने दे रखी है 12 जनवरी से 31 जनवरी, मगर जो कि जितनी उम्मीद है कि यह आगे खिसकेगी, ठीक है। कोर्ट ने कहा है कि 3 महीने का समय तैयारी का दोगे, कुछ दिन तो भाई form फिर से भरवाओगे, तो ये बातें तो होंगी ही। तो अब बात ये क्या है कि अगर हम पीआरटी का देखें तो पार्ट 1 में लैंग्वेज हिंदी, इंग्लिश या अन्य भी बहुत सारी भाषाएं दे रखी हैं, उसमें 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स 2 घंटे में, ठीक है। ये क्वालिफाइंग रहेगा, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे, आपको 30% लेने हैं। इसके बाद पार्ट 2 लैंग्वेज, यही हिंदी ले सकते हो, इंग्लिश ले सकते हो या अन्य भी बहुत सारी भाषाएं दे रखी हैं, उसमें लिटरेचर 12 तक का आ रहा है, ग्रामर भी आ रही है, तो 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स 2 घंटे। पार्ट 3 जीएस 50 मार्क्स 50 क्वेश्चन, सामाजिक विज्ञान 75 मार्क्स 75 क्वेश्चन, विज्ञान एवं गणित 75 मार्क्स 75 क्वेश्चन 3 घंटे। तो टोटल देखिए 3 4 5 7 घंटे तक की एक परीक्षा पीआरटी की चलने वाली है, कमाल की बात है। और आपका इसमें ये पैटर्न रहेगा पीआरटी में। और डिटेल सिलेबस आपको जीएस, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान एवं गणित पे क्या पढ़ना है सब दे रखा है टॉपिक वाइज, तो उसको लेकर चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप में इतना डीप है। इसके बाद अगर हम बात करें टीजीटी की, तो भाई यहाँ पर भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, पीआरटी में भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर हम टीजीटी को देखें तो इनमें एक और लेवल बढ़ा दिया गया है। लैंग्वेज हिंदी, इंग्लिश, अन्य, वो वही क्वालिफाइंग वाली शर्त पहले जैसे रहा। पार्ट 2 के अंदर लैंग्वेज कोई इनमें से चूज करनी है, लिटरेचर प्लस ग्रामर, आपका 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स 2 घंटे वही है। पार्ट 3 सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी, इसके आपके 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स 2 घंटे। इसके बाद पार्ट 4 वैकल्पिक विषय जो आपने चुना है, आप टीजीटी मैथ साइंस के टीचर बनना चाहते हैं, एसएस के या लैंग्वेज के, तो यहाँ पर आपके सब्जेक्ट के 180 सवाल 180 मार्क्स और आपके 3 घंटे का पेपर। तो यहाँ पर तो देखिए 3 4 5 6 7 8 9 9 घंटे की परीक्षा, ठीक है। अब ये देखने की बात होगी शायद वो क्वालिफाइंग एक दिन रख लें, फिर उसके बाद जो सिलेक्टेड है उनको रखें, तो ये तो सरकार के हाथ में है कि वो कैसे परीक्षा आयोजित करवाती है। पैटर्न मैंने आपको समझा दिया है और इससे स्पष्ट तौर पर समझ में ही आ रहा है कि जब हमारे नोटिफिकेशन में सीटेट वाले अलाउड नहीं थे तो भाई वो form क्यों भरेंगे, और जब उन्होंने form भरा ही नहीं तो अब जो है उनको मौका मिला है तो ऑब्वियसली form रीओपन होंगे। तो सभी अपनी तैयारी में जुट जाइए। और झारखंड टेट जो है अगर सरकार आनन फानन में अगर आयोजित भी कराती है तो उसको भर के क्वालिफाई कर लीजिएगा, क्योंकि सीटेट लगने के बाद भी आपको वो क्वालिफाई तो करना ही पड़ेगा। तो झारखंड में जो लगना चाहता है उसके लिए एक सुनहरा मौका है कि सीटेट पास को मौका दे दिया गया है। अन्य राज्य भी वाले भी भर सकते हैं, वहाँ जाके नौकरी कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो, ढंग से आसानी से समझ आई हो मेरी बात, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.